Hello guys, good morning. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे, आप लोगों की पढ़ाई उससे भी ज़्यादा अच्छी होगी। और मैं अमित Amit Sharma फिर से आप लोगों के साथ में आज की Current Affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ। आई होप सब अच्छा ही चल रहा होगा आप सबका। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ से आप लोगों को पीडीएफ फॉर्म मिलती रहेगी जो भी मैं वीडियोस पोस्ट करता हूँ उन सब की। और कई बार ऐसा भी होता है कि मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो भी मैं Current Affairs के क्वेश्चन की पीडीएफ यहाँ पर डालता हूँ, तो आप लोगों की जो पढ़ाई होगी वो कंटिन्यूसली चलती रहेगी, डेटा आप लोगों को मिलता रहेगा अगर आप ये चैनल ज्वाइन कर लेते हैं तो। चलो फिर लंबी चौड़ी बातें ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज का फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, Persons who are in a position to control or influence the decision of a lender can be of concern if the lender does not maintain an arm's length relationship with such borrowers is known as. नहीं आया ना समझ में? कई सारे स्टूडेंट यहाँ पे ऐसे होंगे जिन लोगों को ये चीज़ समझ ही नहीं आई होगी कि ये है क्या एक्चुअल में। <laughs> ये अभी जो मॉनेटरी पॉलिसी आई थी उस टाइम जो हमारे गवर्नर हैं आरबीआई के, उन्होंने कुछ नई कुछ रूल्स और दिए हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस टाइप, ऐसा कुछ समझिए आप। तो ये उसी में से ये पार्ट है और ये आप लोगों को समझ नहीं आया होगा, आई एम श्योर। चलो मैं आप लोगों को सिंपल भाषा में समझाता हूँ, क्वेश्चन को छोड़ दो आप एक बार, मेरी बात सुने सिर्फ। बैंक, बैंकों की जो लेंडिंग प्रोसेस है, उस लेंडिंग प्रोसेस में अगर बैंक लैंड सिर्फ उन्हें करते हैं जो उनके रिलेटिव्स हैं, जो उनके नोन हैं, खास यार दोस्त जैसे बोलते हैं, इस टाइप की जो लेंडिंग होती है उसको कनेक्टेड लेंडिंग बोलते हैं। सिंपल भाषा में समझ आया? बैंकों की जो लेंडिंग प्रोसेस है उस प्रोसेस के तहत अगर बैंक लैंड सिर्फ उन्हें करें जो उनके नोन हों, दोस्ती भाई बंधु हों, भाई बंधुओं को जो लोन दिया जाएगा उस प्रोसेस, उस प्रोसेस को क्या कहेंगे? कनेक्टेड लेंडिंग। अब आई होप आप लोगों को समझ आया होगा, हंड्रेड परसेंट आया होगा, होप की नीड ही नहीं है। और इसकी अगर आप डेफिनेशन की बात करेंगे, जैसे कनेक्टेड लेंडिंग डेफिनेशन तो मैंने आप लोगों को दे दी, लेकिन समझने की कि कनेक्टेड लेंडिंग है क्या, तो connected lending involves the controlling owner of a bank गिविंग लोन्स टू हिमसेल्फ, यानी या तो वो खुद को लोन दे लें, जैसे मैं किसी बैंक में हूँ और बैंक से मैं ही लोन ले लेता हूँ, और हिज रिलेटेड पार्टीज़ या उसकी कोई भी रिलेटेड जो पार्टीज़ वगैरह हैं, कोई ग्रुप ऑफ कंपनी, सिर्फ उन्हीं को लोन दे दे, लोन दे देता है तो उसको कहेंगे कनेक्टेड लेंडिंग। और छोटे शब्दों में अगर हम बात करें तो companies can use the bank as a private pool of readily available fund. क्यों? क्योंकि अगर मैं बैंक में हूँ तो मेरे लिए तो पैसा वहाँ हमेशा अवेलेबल है ना, तो इसीलिए उसको नाम दे दिया गया private pool of readily available fund. तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जा सकती है। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट चलते हैं। Which country is hosting global partnership on artificial intelligence? ये समिट है, कहाँ पे हो रही है ये आप लोगों से पूछा है, तो इंडिया में होगी। ये कल से स्टार्ट हो चुकी है, 12 दिसंबर से 14 दिसंबर तक चलेगी। कल से स्टार्ट हुई और कल तक चलेगी। ये भारत मंडपम जो न्यू दिल्ली में है वहाँ पे ये समिट होगी और इसका इनिशिएटिव है समिट का U Y U V A I. अब ये स्टैंड्स फॉर के, stands for U Y U V I, youth for Unnati and Vikas with A I. Youth की उन्नति हो और उनका विकास किस बेस पे हो, ए आई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेस पे। तो इसी पर्पज़ से इन, ये इनिशिएटिव से ये आ, मीट जो हो रही है, समिट जो हो रही है, स्टार्ट की गई है। दूसरा, इस प्रोसेस के लिए यानी यूथ को उन्नति देने के लिए तीन अलग-अलग लोगों में टाई अप हुआ है। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम के लिए अलग क्वेश्चन बनता है, ये को पूछा जा सकता है कि किस किस के बीच में टाई अप हुआ है, किसके बीच में नहीं हुआ है। तो एक तो हुआ है नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन, दूसरा ministry of electronic and information technology, तीसरा इंटेल इंडिया। तो ये तीन पार्टनर हैं इस स्कीम को आगे लेके जाने के लिए, इम्प्लीमेंट करने के लिए। ठीक है जी, तीन चीज़ यहाँ ध्यान रखनी है, कहाँ पे हुई, U Y U V I stands for और किस किस के बीच में ये टाई अप हुआ है। क्लियर है? ठीक है, चलो नेक्स्ट चलते हैं। Which bank launched Nari Shakti saving account? कोई बैंक है जिसने नारी शक्ति सेविंग अकाउंट लॉन्च किया, उस बैंक का नाम आप लोगों से पूछा है, नाम आएगा बैंक ऑफ इंडिया। अब ये नाम से पता चल रहा होगा नारी शक्ति, नारी शक्ति के लिए सेविंग अकाउंट ओपन किया गया है, जो कि सेल्फ हेल्प ग्रुप जो होते हैं उस टाइप से उनको independent source of income provide करवाने के लिए स्टार्ट किया गया है। अब अगर कोई महिला यहाँ पे अकाउंट ओपन करती है तो उस अकाउंट के अगेंस्ट उसको पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस मिलेगा। कितने रुपए तक का कवर होगा उसमें? एक करोड़ रुपए तक का। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रहे। दूसरा, यहाँ से जो वो लोन ले सकेंगे, उस लोन को या फिर वहाँ से जो क्रेडिट कार्ड जो उनको मिलेगा उसकी हायर यूजेज जो होगी वो यूज़ कर सकते हैं limit of up to five lakh on POS, point of sale. Point of POS के पीओएस पे वो उस क्रेडिट कार्ड से मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक की ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो ये इस अकाउंट की खास बातें हैं जो आप लोगों को ध्यान रखनी है। क्लियर है? ठीक है जी, चलो नेक्स्ट चलते हैं। Who is selected for thirty third Vyas Samman award तो 2023 का जो मिलने वाला है उसके लिए किनको चुना गया है? ये हैं लेडी राइटर हैं जिनका नाम है पुष्पा भारती, इनको चुना गया है। तैंतीसवां व्यास सम्मान इनको मिलेगा और इनकी बुक है जिसका नाम है, जिसके लिए इनको मिला है, बुक का नाम रहेगा 2016 में अमर यादें यादें और यादें, ये इनकी बुक का पूरा नाम है। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। दूसरी टाइप से भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस बुक के राइटर कौन है, इस हिसाब से। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट है name the actor who is awarded with Italy का एक अवार्ड है सिविलियन ऑनर अवार्ड जिसका नाम है ऑर्डर ऑफ मेरिट। तो ये किन को मिला है? ये मिस्टर कबीर बेदी को मिला है, जो कि एक्टर हैं, आप इनको भली भांति जानते होंगे, काफ़ी पुराने एक्टर हैं, इनको ये अवार्ड मिला है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है how many airports have been covered under Krishi Udan scheme. Krishi Udan scheme है, उस स्कीम के अंडर कितने एयरपोर्ट कवर किए जा चुके हैं? अट्ठावन फिफ्टी एट। अब कृषि उड़ान स्कीम जो है वो लॉन्च हुई थी अगस्त 2020 में to assist farmers in transporting agricultural project. जो भी एग्रीकल्चरल प्रोजेक्ट हैं, उन प्रोडक्ट्स हैं, उन प्रोडक्ट्स को सही टाइम पे सही जगह पे ट्रांसपोर्ट करने के लिए एयर सर्विस प्रोवाइड करवाने का इसका इनिशिएटिव, इनिशिएटिव था इस स्कीम के अंडर, और उसी के अंडर अब तक अट्ठावन जो हैं वो एयरपोर्ट कवर किए जा चुके हैं। ये खास चीज़ है, आप लोगों को ध्यान रखनी है। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट है India's first six lane steel slag based road connecting किसको कनेक्ट कर रहा है? अब क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा जा सकता है कि पहला जो स्टील स्लैग बेस्ड रोड, रोड है वो कौन से स्टेट में, तो स्टेट का अगर जिक्र आएगा तो बात करोगे आप गुजरात की। जगह का नाम होगा तो N H six to Hazira port जो सूरत में है, उन दोनों को ये लिंक कर रहा है। अब ये स्टील स्लैग क्या है? स्टील से नाम पता चल रहा है लोहा, लेकिन मैं आप लोगों को सही समझाता हूँ कि ये होता क्या है स्टील स्लैग। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कोई वेल्डिंग वगैरह जैसे करता है, लोहे की वेल्डिंग वगैरह, तो वहाँ से उसके छींटे पड़ते हैं, वो लोहा होता है, लोहे लोहा छोटे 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 चिटके से बन जाते हैं।
वो सब इकट्ठा करके जो बनता है वो होता है स्टील स्लैग। वही स्टील स्लैग होता है बेसिकली, और उसी को यूज़ करके अब ये इस टाइप के रोड बनाए जा रहे हैं, जो कि पहला सिक्स लेन रोड है और वो एन एच सिक्स से हजीरा पोर्ट को लिंक कर रहा है। क्लियर है जी? ठीक है, चलो फिर नेक्स्ट है cabinet committee on economic affairs, जिसको सी सी ई ए भी कहते हैं, as approved reservation norms for mandatory use of jute. ये है जूट, जो बोरी जिसको बोलते हैं, बोरी, बो, गोनी भी बोलते हैं कई जगह पे। तो ये बोरी जैसे गेहूं वगैरह की बोरियां आती हैं कई अलग अलग, जिनमें अनाज रखा जाता है, उनको जूट, वो जूट की होती हैं। तो the use of mandatory use of jute in packaging for the year 2023 and 24। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को पूरा करने से पहले एक चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है, जूट ईयर कौन सा है? 2023-24। कब से स्टार्ट हुआ है? 1 जुलाई 2023 से। कब तक चलेगा? 30 जून 2024 तक। ये टाइम पीरियड आप लोगों को ध्यान रखना है। ये तो हो गई ये एक चीज़। अब इसमें कहा है, सी सी ई ए ने कहा है कि जो पैकेजिंग होगी उसको मैंडेटरी कर दिया गया है। क्या 100% तो जूट यूज होगा किसको पैक करने में? फूड ग्रेन्स को पैक करने में। और 80% जूट यूज होगा किसको पैक करने में? शुगर को पैक करने में, चीनी को पैक करने में। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है कि कितने परसेंट क्या यूज, अ, पैक करने के लिए और कितने परसेंट क्या पैक करने के लिए कहा गया है। और तीसरा, जूट ईयर कौन सा है? 2023-24। कौन सा पीरियड रहेगा? 1 जुलाई 2023 से 30 जून 2024 तक। क्लियर है जी? ठीक है, चलो नेक्स्ट चलते हैं। Reserve Bank of India has approved an offline retail payments product. ये पूछा है कि कौन से बैंक ने ये लॉन्च किया है, जिसको नाम दे दिया गया ऑफलाइन रिटेल पेमेंट। ये लॉन्च किया है H D F C bank ने। किसके साथ मिलके? क्रंच फिश के साथ मिलके H D F C bank ने ये सब लॉन्च किया है। अब आप लोग समझ ही गए होंगे कि ऑफलाइन रिटेल पेमेंट जिसमें आप लोगों को इंटरनेट वगैरह की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे कोई वॉलेट है उसको आप बिना किसी इंटरनेट के यूज़ कर सकते हो, पेमेंट कर सकते हो। अब इसको ट्रायल बेस पे रखा गया है, तो ट्रायल बेस पे जो रखा गया उस टाइम जो लिमिट है वो कितने पे फिक्स की गई है कि ऑफलाइन पेमेंट अगर आप करने जा रहे हो तो वो होगी, तो दो सौ रुपये तक की पेमेंट आप अभी इससे सिर्फ कर सकते हो। जैसे ही ये टेस्टिंग फेज इसका कंप्लीट होगा उसके बाद ये all over the India start कर दी जाएगी। कब होगी इसका भी कोई टाइम नहीं रखा गया है। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट है, what is the maximum investment limit. Maximum limit कौन सी है that an angel fund can make in a single company. पहले आप एंजल फंड को समझ लिए। एंजल फंड मोटी भाषा में फिर से समझाता हूँ। एंजल फंड एक ऐसा फंड होगा जिसमें हाई नेटवर्थ का कोई इंडिविजुअल या कोई कंपनी जो होंगी वो सब मिलके अपना पैसा एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं, उसको एंजल फंड बोलते हैं। मोटी भाषा में समझ आया? ये डेफिनेशन मैंने लिखी है। Angel fund is a money pool created by the high net worth individual और companies for investing in business startup. अब वो जो पैसा उन्होंने रखा है उस पैसे को वो बिजनेस या कोई स्टार्टअप है उसमें इन्वेस्ट करेंगे। ऐसे फंड को क्या कहा जाएगा? एंजल फंड। दूसरे एक और मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट दी है जिसके लिखा है an angel investor provides initial seed money, बीज, यानी किसी भी स्टार्टअप को स्टार्ट करने से पहले पैसा चाहिए ना, उसी टाइप का पैसा ये एंजल फंड प्रोवाइड करवाता है। अब क्वेश्चन के ऊपर आओ कि वो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट लिमिट कौन सी है जो एंजल फंड इन्वेस्ट कर सकता है किसी भी सिंगल कंपनी में। तो किसी भी सिंगल कंपनी में या किसी नए स्टार्टअप में कोई भी एंजल फंड जो होगा वो मैक्सिमम 10 करोड़ रुपए तक ही इन्वेस्ट कर सकेगा। ये नई लिमिट आई है by the RBI. Most super most important question रहेगा आप लोगों को एग्जाम के लिए, ध्यान रखना है। क्लियर है जी? चलो नेक्स्ट है, एप्पल सप्लायर और अमेरिका की गोरिल्ला ग्लास मेकर कंपनी जिसका नाम है कर्निंग इंक आईएनसी, वो इंडिया में 1000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है कि कौन से स्टेट में होगा, तो वो होगा तमिलनाडु में। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट है, Government makes air condition truck cabin mandatory. Government ने कहा है कि जो ट्रक हैं उनके कैबिन भी एसी लगे हुए होंगे। ड्राइवर चलते हैं बेचारे, गर्मी हो रही है, उनको गर्मी से बचाया जा सके। तो वो कब से मैंडेटरी कर दिया है? वो अक्टूबर 2025 के से जो भी ट्रक बनेंगे हर एक ट्रक का कैबिन जो होगा वो एसी लगा हुआ होगा। अब यहाँ पे दो चीज़ें और आप लोगों को ध्यान रखनी है, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए, मुझे लगता तो नहीं है लेकिन फिर भी दो टाइप की कैटेगरी डिफाइन की है गवर्नमेंट ने कि इस टाइप के जो भी ट्रक होंगे उन ट्रक में एसी कैबिन होंगे। एक कैटेगरी है एन टू, दूसरी है एन थ्री। एन टू की कैटेगरी में वो ट्रक आएंगे जो कि साढ़े तीन टन से ज़्यादा और बारह टन से कम का लोड लेके जाते हैं, और एन थ्री में वो ट्रक आएंगे जो बारह टन से ज़्यादा ही लोड लेके जाएंगे। इस टाइप के जो भी ट्रक होंगे इन ट्रक्स में ये सारा का सारा एसी कैबिन 2025 के बाद होंगे। क्लियर है? ठीक है जी, चलो नेक्स्ट है। Recently seen in news Kambalakonda wildlife sanctuary कौन से स्टेट में लोकेटेड है? आंसर आएगा आंध्र प्रदेश। ये आप लोगों को ध्यान रखना है, करंट स्टेटिक का क्वेश्चन रहेगा, न्यूज़ में था, मैं आप लोगों के लिए लेके आया। क्लियर है जी? ठीक है, तो ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किए। आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे। किसी बैंकिंग के कोई बैंकिंग टर्म्स में कोई भी इशू है अगर आपका यहाँ से, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को उसका डिस्क्राइब डिस्क्राइब करके दूंगा। तो आज के लिए आ, मेरी साइड से इतना ही रहेगा, लेकिन उससे पहले थैंक्स आप लोगों ने मेरी वीडियो वॉच की उसके लिए। अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को तो आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए। ठीक है जी, तो आज के लिए मेरी साइड से इतना ही रहेगा। Thank you very much. मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।